Good morning all of you, मैं आरती रानी आपका welcome करती हूँ आपके अपने Triple Om Academy के यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं important concept for army exam, जिसका नाम है हमारा Periodic Table, या हम उसको आवर्त सारणी बोल सकते हैं। ये जो कंसेप्ट है आपका हर ट्रेड के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये इस कंसेप्ट में से आपको एक ना एक क्वेश्चन देखने को मिलता है और टेक्निकल वालों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कोई भी ट्रेड वाले अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा के देख लेना कि इस टाइप का क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेगा। और ये जो टॉपिक है हमारा अपने आप में ही बहुत डीप है। अगर आपको इसकी डीप स्टडी या इसको डीप से समझना है तो आप हमको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोल देना, तो हम आपको इसको डीप से अच्छे से एक्सप्लेन करा देंगे, ठीक है। अब तो मैं आपको क्या है इसमें थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन और किस टाइप के क्वेश्चन इसमें से आते हैं वो बताने वाली हूँ। इससे पहले कि हम वीडियो स्टार्ट करें, जो स्टूडेंट हमारे चैनल से नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, जो है हमारा Periodic Table. जैसा कि आपको स्क्रीन में दिखाया हुआ है कि देखो क्या है हमारा Periodic Table for the element, element की या तत्वों की आवर्त सारणी, ठीक है। अब ये क्या है, इस आवर्त सारणी को समझने के लिए ये किस किस ने दी, ये आ जाती है इसकी हिस्ट्री के बारे में, ठीक है। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, तो आप हमको कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं आपको इन डिटेल अच्छे से एक्सप्लेन करा दूँगी। अब तो मैं आपको बस थोड़ा सा बता रही हूँ जनरल सा कि किस टाइप के क्वेश्चन इसमें से बनते हैं, ठीक है। ये आपकी क्या है, एक Periodic Table है। देखो मैंने तीन Periodic Table ली हैं, ये रही एक, एक ये रही और एक ये रही। मैं इसको आपको एनसीईआरटी बुक वाली ये आपको एक्सप्लेन कराऊंगी, ठीक है। ये होती है हमारी आवर्त सारणी। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, ये रही, ठीक। ये हमारी आवर्तक सारणी है, जिसमें आपको दिखाई दे रहा होगा कि जो ऊपर है हमारा ये, ये हाइड्रोजन है, ठीक है। इसमें मेन क्या है, देखो जो हमारी ऐसे काउंटिंग दे रखी है, ये रही one two three four five six seven, इनको बोलते हैं हम पीरियड। क्या बोलते हैं, पीरियड या आवर्त। ये क्वेश्चन आ जाता है कि हमारी जो मॉडर्न Periodic Table है उसमें कितने आवर्त होते हैं, कितने पीरियड होते हैं, तो वो होते हैं हमारे सेवन, ठीक है। ये रे सेवन होते हैं, ठीक है। और टोटल एलिमेंट कितने होते हैं इसमें, हमारे होते हैं कितने, एक सौ अठारह एलिमेंट होते हैं, जिसमें से हमने क्या है जो नाइन्टी एट है वो तो हमें नेचर, नेचर से मिले हैं, प्रकृति में पाए गए तत्व हैं, ठीक है। और जो बचे ट्वेंटी वो हमने आर्टिफिशियल वे से क्या है प्रिपेयर करे हैं, ठीक है। ये हमारे कितने टोटल एक सौ अठारह एलिमेंट हैं, ठीक है। अब देखो जो हमारा देखो सीक्वेंस कैसे दे रखा, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे कुछ करके दे रखा है, ठीक है। अब ध्यान रखना, जैसे कि मैं किसको इसको उठा लूँ, ठीक है, बोरोन को देखो जो ऊपर लिखा हुआ है ये रहा, देखो जैसे मैंने ये क्या किया, बोरोन को उठाया, ये रहा। अब जो ऊपर लिख रहा है ये इसका एटॉमिक नंबर, परमाणु संख्या होती है, और जो नीचे लिखा हुआ है वो उसका परमाणु भार या एटॉमिक मास होता है। ठीक है, देखो इसको जूम करके अच्छे से, ये रहा बोरोन, ये ऊपर फाइव जो दे रखा है इसका एटॉमिक नंबर, परमाणु संख्या, जो नीचे दे रखा है नीचे टेन पॉइंट एट, ये इसका परमाणु भार या एटॉमिक मास होता है। ठीक है, तो किसी भी, और इनको बोलते क्या है, तत्व बोलते हैं। किसी भी तत्व का या एलिमेंट का जो एटॉमिक नंबर है वो ऊपर लिखा होता है, परमाणु संख्या ऊपर लिखी होती है, और जो एटॉमिक मास है या परमाणु भार है वो नीचे लिखा हुआ होता है। ठीक है, यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया होगा। हम चलते हैं अपना कि क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं। ठीक है, देखो ये हमारे पीरियड हो गए। अब देखो यहाँ से वन से कितना हमारा एटीन तक हमारे ग्रुप है, जैसा कि आपको क्लियर दिखाई दे रहा होगा। देखो ये ऐसे ग्रुप होते हैं वन टू थ्री, ऐसे अगर हम काउंट करें ये रहा four five six seven eight nine, कहाँ तक है हमारे एटीन तक। तो कितने ग्रुप हैं टोटल हमारे एटीन ग्रुप हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछे कि Periodic Table में आवर्त सारणी में कितने ग्रुप होते हैं, तो अठारह ग्रुप होते हैं। मॉडर्न Periodic Table में अठारह ग्रुप होते हैं और सात क्या होते हैं हमारे आवर्त या पीरियड होते हैं। ठीक है, यहाँ तक आप सभी को क्लियर होगा। अब देखो आपको यहाँ से क्लियर होगा कि देखो जो ये ग्रीन ग्रीन वाले इनको मेटल बोलते हैं, मीन्स धातु बोलते हैं, और इनको क्या बोलते हैं मेटलॉइड, जो ये दे रखे हैं पिंक, और जो नॉन मेटल हैं येलो वाले, ये क्या हमारे नॉन मेटल हैं। ठीक है, तो ये सारे क्या है हमारे जो ग्रीन ग्रीन है यहाँ तक जो दे रखे हैं ये हमारे क्या हैं धातु हैं। क्या हैं धातु। और जो ये येलो वाले ये अधातु हैं, और ये जो बीच वाले हैं ये उपधातु, जिनको मेटलॉइड बोलते हैं। ठीक है, और धातु, धातु के गुणधर्म सभी को पता होंगे कि चमकीले होते हैं, तन्ने होते हैं, आघात भरदे होते हैं। ठीक है, और विद्युत के सुचालक वगैरह होते हैं। ठीक है, और जो अधातु होते हैं ये हमारे क्या हैं, इनसे इनके अपोजिट होते हैं धातु के। और उपधातु या मेटलॉइड वो होते हैं जो इन दोनों की प्रॉपर्टी को अपने पास रखते हैं। ठीक है, ये सभी को क्लियर हो गया होगा। ठीक है, ये अब ये हमारी मेटल अगर आपसे कोई पूछे तो मेटल ये सारे हैं और ये रहे यहाँ तक, और ये हमारे नॉन मेटल, और ये हमारे क्या हैं मेटलॉइड। ठीक है, अब हमारा जो क्या है ये दो देखो, ये रे हमारा ये दो फर्स्ट और सेकंड दो ग्रुप हो गए, तो इन दो ग्रुप को क्या बोलते हैं एस ग्रुप। ठीक है, एस ग्रुप क्या बोलते हैं एस ग्रुप। और देखो थ्री से लेकर ट्वेल्व तक ये हमारा डी ग्रुप बोलते हैं। क्या बोलते हैं डी ग्रुप। अब बचा थर्टीन से एटीन, इसको क्या बोलते हैं हम पी ग्रुप। क्या बोलते हैं P group, S group, D group और पी ग्रुप। यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चन इसमें आते हैं। देखो पूछ लेते हैं कि हमारी Periodic Table में कितने एलिमेंट होते हैं, एक टोटल कितने एलिमेंट है एक सौ अठारह, ठीक है। और जो हमने नाइन्टी एट है वो हमने क्या प्रकृति से पाए हैं, और जो ट्वेंटी है वो कृत्रिम वे से हमने या आर्टिफिशियल वे से प्रिपेयर करें हैं, ठीक है। अब ऐसे टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं। देखो पृथ्वी पे सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो सबसे अधिक मात्रा में जो तत्व पाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? ऑक्सीजन बोलते हैं, ठीक है। या पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाली धातु कौन सी है? तो वो है हमारी एल्यूमिनियम। कौन सी है? एल्यूमिनियम। सबसे हल्का तत्व कौन सा हमारा? देखो जैसा कि मैं बता देती हूँ आपको, ऑक्सीजन कहाँ हमारा, ये रहा, ठीक है, ये रहा, ये सबसे ज़्यादा किस पे, प्रकृति पे पाया जाता है ऑक्सीजन, ठीक है। एटॉमिक नंबर कितना, एट दे रखा है। और सबसे ज़्यादा जो धातु पाई जाती है वो हमारी एल्यूमिनियम होती है, ठीक है। कौन सी होती है हमारी? एल्यूमिनियम। ये रही हमारी तेरह इसका एटॉमिक नंबर होता है, ठीक है। अब पूछ ले सबसे हल्का जो तत्व है वो कौन सा है? तो देखो ये जो हाइड्रोजन है ना, हाइड्रोजन ये सबसे क्या है, हल्का तत्व है, और इसलिए इसको क्या है, ऊपर रखा गया है। ना ये मेटल है ना ये नॉन मेटल है, ये सबसे अलग है, ठीक है। मतलब ये दोनों प्रॉपर्टी रखता है, मेटल की भी और नॉन मेटल की भी, धातु की भी अधातु की। और सबसे क्या है, ये हल्का तत्व है हाइड्रोजन, ठीक है। और सबसे भारी तत्व पूछे तो कौन सी होती है हमारा, ऑस्मियम। कौन सा होता है? ओ ऑस्मियम, ओ एस, ठीक है। अब पूछ लें नेक्स्ट क्वेश्चन की द्रव धातु कौन सी है हमारी। द्रव धातु कौन सी है? धातु हमारी ये होती है, ठीक है, हाँ। इनमें से भी धातु क्या होती है, लिक्विड नहीं होती, लेकिन एक एक्सेप्शन है, अपवाद है कि जो एक धातु है वो क्या होती है हमारी, द्रव्य होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, मरकरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? मरकरी बोलते हैं। ये रही हमारी एट्टी उसका एटॉमिक नंबर है, ये रही मरकरी एच जी, ठीक है। अगर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरह का आ सकता है जिसको हम पारा भी बोलते हैं, ठीक है। द्रव धातु कौन सी है? मरकरी, जिसको पारा बोलते हैं। और द्रव अधातु तत्व कौन सा हमारा? ब्रोमीन। कौन सा है? द्रव अधातु तत्व कौन सा है? ब्रोमीन है, ठीक है। यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया होगा। ये रहा हमारा ब्रोमीन थर्टी फाइव पे, ठीक है। अब अगर आपसे कोई नेक्स्ट क्वेश्चन पूछे कि विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक तत्व कौन सा है, ये क्वेश्चन मैंने कितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कराए उनमें क्या है पूछा ही जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कि विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक तत्व कौन सा, तो वो है चांदी, जिसको हम क्या बोलते हैं, सिल्वर बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम? सिल्वर बोलते हैं, ठीक है। अब ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया कि जो गोल्ड है हमारा, सोना है, उसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, तो ध्यान रखना गोल्ड का जिसको, जिसका सिंबल क्या होता है गोल्ड का, ए यू होता है। क्या होता है? ए यू। तो कितना होता है उसका एटॉमिक नंबर, ये दे रखा आपको क्लियर होगा, A U seven nine atomic number होता है किसका, हमारा गोल्ड का। और ये ए जी सिल्वर का क्या होता है, क्या है, फोर्टी सेवन, ठीक है। और, और किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं आपके कि किस धातु को मिट्टी के तेल में रखा जाता है, ये क्वेश्चन भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है।
मैंने जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कराए मोस्टली ये क्वेश्चन देखने को मिलता है कि जो सोडियम धातु है वो क्या है हमारा मिट्टी के तेल में रखते हैं डुबो के, क्यों? क्योंकि क्या ये एनवायरनमेंट के साथ रिएक्ट करके जल्दी से फायर कैच कर लेता है, ठीक है। और हड्डियों तथा दांतों पर का निर्माण करने वाला प्रमुख तत्व कौन सा है? तो वो है हमारा कैल्शियम, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन मिलते हैं। ये तो मैंने आपको एक जनरल ओवरव्यू दिया है कि ये Periodic Table हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट है, इसमें से हर टाइप के क्वेश्चन बन जाते हैं। देखो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताती हूँ। देखो ये जो हमारा है, ये तो मैंने बता दिया कि इसको एस ब्लॉक बोलते हैं, इसको डी ब्लॉक बोलते हैं, ये एस हो गया, ये डी ब्लॉक हो गया, यहाँ से यहाँ तक पी हो गया, ठीक है। एस ग्रुप, डी ग्रुप और पी ग्रुप, ठीक है, एस ग्रुप, डी ग्रुप और पी ग्रुप, ये हो गया। अब देखो ये जो है हमारा, अब ग्रुप के वाइज चलते हैं, ये first group, second group, third group, fourth group, ऐसे हो गया हमारा। अब जो ये एटीन ग्रुप है हमारा, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, नोबल गैसेस बोलते हैं, ठीक है, नोबल गैसेस बोलते हैं, या इनको या इनर्ट गैस बोल सकते हैं, ठीक है। इनर्ट गैस क्या होती हैं, ये इतनी स्टेबल होती हैं, इनके जो आउटर मोस्ट सेल होती है ना वो कम्प्लीटली फिल्ड होती है, मतलब बाहरी जो कक्षा कक्ष में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना वो कम्प्लीटली फिल होते हैं, ना तो वो किसी को इलेक्ट्रॉन देते हैं ना किसी से इलेक्ट्रॉन लेते हैं, ठीक है ना, वो किसी के साथ कोई रिएक्शन नहीं करते हैं, तो इनकी संयोजकता जीरो होती है। ये क्वेश्चन आ जाता है कि जो हमारी इनर्ट गैस होती हैं, नोबल गैसेस होती हैं, वो कौन से ग्रुप में आती हैं, तो ये मैंने बता दिया एटीन ग्रुप में आती हैं, और इनकी जो संयोजकता वो जीरो होती है, ठीक है। और ये देखो ये रहे हमारे, अब मैं आपको एक चीज़ क्लियर करा देती हूँ। यहाँ से देखो फिफ्टी सेवन से ये हमारा यहाँ से एल ए और डैश करके दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे हमारा इसको बोलते हैं लेंथेनॉइड। तो देखो ये रही ऊपर वाली सीरीज फोर्टीन एलिमेंट है, ये लेंथेनॉइड के एलिमेंट है, ये यहाँ पे आएंगे। लेकिन अगर मैं हम इनको यहाँ पे रखते तो ये Periodic Table बड़ी हो जाती और सीक्वेंस से नहीं आ पाती, तो इसलिए इनके लेंथेनाइड के और ये देखो एक्टिनॉइड का हमारा न, ये एट्टी नाइन के बाद आएंगे फोर्टीन एलिमेंट, इसलिए इनको क्या नीचे रख दिए हैं, ठीक है। यहाँ से लेंथेनॉइड के ये दे रखे और नीचे से जो एक्टिनॉइड के वो रहे हमारे फोर्टी एलिमेंट, ठीक है। ये थी आपकी Periodic Table जिसका मैंने आपको जनरल आइडिया दे दिया। अगर आपको इन डिटेल पढ़नी हो या इनके क्या है एलिमेंट के ट्रिक समझनी हो याद करने की, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोल सकते हैं, मैं आपको इसकी इन डिटेल और एलिमेंट को कैसे लर्न करने करते हैं उसकी ट्रिक समझा दूंगी। और हाँ, आपके पेपर के लिए कम से कम थर्टी एलिमेंट के एटॉमिक नंबर आपको अच्छे से क्लियर होने चाहिए, ठीक है। क्या है, कोई भी एलिमेंट उठा के वो क्या है जो पॉपुलर एलिमेंट है उनका एटॉमिक नंबर पूछ लेता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।